बहुत से लोग solar industry में अपना खुद का business तो शुरू करना चाहते हैं, लेकिन knowledge की कमी होने के कारण इस industry में आगे नहीं बढ़ पाते हैं. तो काफी आपके मन में सवाल होगी है, solar industry में में अपना business कैसे शुरू करूं, कितना investment लगता है, material कहां से purchase करना है, power plant की designing कैसे की जाती है, sizing कैसे करते हैं, string कैसे बनाई जाती है, side की feasibility test कैसे करते हैं, पूरी drawing, designing, single line, diagram, SLDs कैसे बनती है, बहुत से आपके मन में सवाल रहते हैं कि छोटे plant को हम install तो कर सकते हैं, लेकिन बड़े plant की designing और installation कैसे होता है, कितना खर्चा होता है, project management कैसा होता है, तो ऐसे बहुत सारे सवाल आपके मन में है, तो ये सारे सवालों के जवाब आप दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि latest batch, 18th batch हमारा अभी चालू होने वाला है, 16th December से हमारा batch चालू होने वाला है, ये 5 दिन की practical training होगी, 16-20 December आपको भुपाल आना पड़ेगा, और उसके बाद आपकी 20 days की online training होगी, ये सारी चीज़े मैं आपको explain करने जा रहा हूं इस वी आपको स्वागत करता हूं and आशा करता हूं कि आप definitely solar industry में अपना business शुरू करना चाहते होंगे या solar industry में आप job करना चाहते होंगे, तो मैं आपको अब बताने जा रहा हूं कि इन 5 दिनों का क्या benefit आपको मिलेगा, क्या-क्या outcomes रहेंगे, ये 5 दिन की practical training भुपाल में जो हो 1000 successful solar business startup on pan-india में create कर चुके हैं, जो भुपाल हमारे यहां पर आते हैं training करने के लिए उनको पूरा 5 दिन की practical training और 20 days की online training भी provide की जाती है, अब इन 5 दिनों में आप भुपाल में क्या सीखेंगे और online क्या सीखेंगे, अब हम उसके बारे में जान लेगे, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह 5 days की हमारी practical training है, और 20 days की online training है, with government certificate, आपको यहां पर government of India का certificate भी मिलेगा, जो की pan-india में valid है, आपको तहीं वे भी disk.com में registration कराना है, तो यह certificate हमारा valid है, यह आपकी 5 days की practical training भुपाल में हो रही है, इस training में यह पूरा हम practical knowledge provide करते हैं, क्योंकि solar आप classroom में बैठ practical installations नहीं करेंगे, तब तक आपको 100% confidence नहीं आएगा, तो यह benefit है, आप अगर job करना चाहते हैं, solar industry में तो भी आप कर सकते हैं, अगर आप business करना चाहते हैं, अपना खुद का business शुरू करना चाहते हैं, तो भी आप startup कर सकते हैं, आपको अगर consultancy का का काम करना है, तो भी आप कर सकते हैं, आपको power plant, designing, installation, pan, इंडिया में कहीं पे भी जरूरत है, तो हमारी team आपको वहाँ पे भी help करेगी, पहली चीज में आपको clear कर दू, मैं अपनी बिल्कुल भी dealership, distributorship कुछ भी promote नहीं करता हूं, नहीं आपको मेरे से कोई भी material लेना है, मेरा main उद्देश है, आ आप निर्भर बने, अपनी company खुद चालू करें, खुद material purchase करें और खुद ही अपना business की शुरुवात करें, अपना brand बनाए और अपने brand को आगे promote करें, मुझे अपने brand को बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ाना है, आप अपने brand खुद बनाई हैं और आगे बढ़ाना है, यह course की मैं details आपके साथ share already कर चुका हूं, मैं basic सारी चीजें, यह सारी चीजें मैं cover करूंगा, electrical के अगर आपको technical हों या non-technical हों कोई दिक्कत नहीं, अगर non-technical हैं तो हम आपको technical बना के ही भीजेंगे, तो आपको फूरे basic concept of electrical concepts में आपे share करूंगा, voltage क्या होता है, current क्या angles पे हमें अपने solar plants को लगाना चाहिए, solar cell, module test, सारी test condition, standard test conditions, temperature का क्या-क्या फरक होता है, voltage और current पे, shadow effect, सारी चीजें हम यहां पे cover करेंगे, छोटी से लेके बड़ी चीजें सारी यहां पे cover होंगे, आपको सारी tools के बारें बताया जाएगा, site survey कैसे किया जाता है, आपको single line diagram, block diagram कैसे बनाया जाते है, SLDs क्या होती है, सारी चीजें हम यहां पे आपको cover करेंगे, कोई भी site पे क्या कितने kilowatt का system हमें लगाना है, क्या उसकी viability है, material procurement कैसे करना है, सारी चीजें आपको cover होंगे, फिर हम चलते है, day two is the system designing part, हम off-grid कितने types के solar plants होते हैं, हमारे इंडिय हमें कौन-कौन से solar power plants लगते हैं, off-grid systems क्या होता है, उसके सारे components क्या-क्या होते है, material कहां से उसका purchase करना है, और उसकी designing कैसे करते हैं, और उसका practical installation भी हम day three में देखेंगे, तो यह हमारा पूरा day one में हो गया, off-grid system, on-grid system की पूरी designing installation पूरा हम practical day three में करेंगे, लेकिन सीख करेंगे day two में, cables कितने types की होती है, DCDB, ACDB boxes में क्या-क्या होता है, service protection devices, sizing, सब चीजा हमें आप भी सिखेंगे, day three में hybrid system के बारे में भी हम आपको explain करेंगे, और इसका पूरा practical भी कराएंगे, अब चलते है day three में, आपको सारा day three में जो चीज आपने दो दिन में सीखी, उसक चीजे हम अपने institute में practical कराते हैं, आप सभी लोग को ग्रुपों में divide किया जाएगा, एक ग्रुप में तीन से चार लोग रहेंगे और आप सारी चीजे practically करेंगे, multi meter use करने से लेके, cable cabling करते हुए, power plant को installation करना, structure की marking, designing, sizing, installation, सारी चीजे हम मिलके करेंगे याप, पिर यह प सारी चीजे हम यहां पे करेंगे, पिर day 4 में मैं आपको एक अपनी site पे लेके जाओगा, जहां पर हमने 100 kW का solar system लगाया हुआ है, वहां पर आप पुरा देखेंगे कि हमने quality work कैसे किया है, उसकी planning कैसे की, उसका installation कैसे किया, सारी चीजे हम यहां पे cover करेंगे, और day 5 में मै आपको पूरी government की policy, solar power plants के बड़े-बड़े solar system होते हैं, उसका insurance कैसे किया जाता है, subsidies के बारे में, government की क्या-क्या schemes है, क्या-क्या benefits है, loans कैसे मिलता है, बड़े-बड़ी industries को कैसे finance होता है, सारी चीजें, depth की marketing strategy, और बहुत important चीज, आपने training तो कर ली, आपने technical knowledge तो ले ले ये knowledge को आपने अपनी company जो बना रही है, उसको आप boost कैसे करेंगे, तो digital platform के थूरू आप कैसे market भी कर सकते हैं, पूरी marketing strategies को आपको मैं आपे cover करने वाला हूँ, आपको अपने different states में vendor registration कैसे करना है, national portal पे registration कैसे करना है, वो सारी चीज हम यापे cover करेंगे, और ये 20 days, ये 5 पास दिन होने के बास आपको 20 days online sessions का पूरा access मिलेगा मेरे course का, इसमें सारी चीजे पूरा detailed में आपको, जो चीज आपने past दिन में classroom sessions किया, उसका detailed versions आपको 20 days के online sessions में भी मिलेगा, side survey कैसे करना, सारे components के बारे में A to Z solar module बनते कैसे हैं, क्योंकि practical training में 5 दिन में module manufacturing नहीं बताऊंगा, लेकिन अगर आपको manufacturing भी सीखना है, तो आप online सीख सकते हैं हमारा, ये सारे tools, सारी चीजे मैं यहाँ पर आपको cover करने जा रहा हूं, तो ये रहा हमारा 25 days का session, अब ये ज क्योंकि timing मेरे लिए बहुत बड़ा issue नहीं है, क्योंकि मैं आप लोगं के लिए 5 दिन पूरा available हूं, या पर 5 दिन की practical training मिलेगे आपको, 20 days का online session मिलेगे और lifetime का business support भी आपको हमाई दरफ से मिलेगा, ये जो training है, ये 16 December से 20 December आपको भोपाल आना पड़ेगा, ये daily training होने वा आप करते हैं, तो 20,000 रुपीज फीस होगी आपकी, जिसमें आपको 5 दिन की training और आपका 20 दिन का online session भी आपको यहाँ पे मिलेगा और lifetime का business support भी आपको provide किया जाएगा, ये जो training fees है, इसमें आपकी morning tea, evening tea और lunch included रहेगा, अगर आपको कोई भी hotels में रुखना है, कहीं पे भ provide कर देगी, आप उनसे coordinate करके बात कर सकते हैं, तो जो लोग भी ये training करना चाहते हैं, जिन लोग को interest है, solar industry में अपना business शुरू करने का, वो वीडियो के नीचे दिये गए, number पे आप call कर लीजे, वहाँ पे आपको team पूरी help कर देगी, कैसे आपको भूबाल आना है, कहां से different states से लोग भाग भूबाल आते हैं, तो वो आपको पूरा support कर देंगे, help कर देंगे, और अगर आपको कोई stay में दिक्कत है, कहीं आपको रुटने की दिक्कत आ रही है, तो भी आपको hotels की details भी share हो जाएगी, मेरी team के माध्यम से, और आपका मैं wait करूँगा भूबाल में, म मिलते हैं, भूबाल में Solar Rooftop Hands-on Practical Training में, चैहन चैवानद